सबसे पहले आप सभी को मेरा प्यार भरा प्रणाम। मैं kusum rawat स्वागत करती हूँ आप सभी का एक और न्यू ब्लॉग में। ब्लॉगिंग की शुरुआत मेरी दिन की लगभग बारह बजे से हो रही है और आज मेरा सारा काम जल्दी ही खत्म हो गया था, तो सोचा थोड़ा ब्लॉगिंग कर लूँ। और ना दस बजे के करीब दीदी ने मतलब मेरे को बुलाया था जलपान करने के लिए, तो जलपान करने के लिए जा रही हूँ। तो आप लोग वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। और क्या होता है ना, आसाम में एक खास रीत है, मतलब बहुत अच्छी रीत है कि जब बिहू आता है, बिहू में मतलब हर किसी के घर में जलपान बना होता है और अपने गेस्ट को बुला के वो जलपान करवाते हैं। बहुत ही शानदार रीत है। और तो चलिए वीडियो के अंत तक बने रहना, जब क्या-क्या जलपान में होता है आप सब वीडियो में आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो चलते हैं और जलपान खा के आते हैं। तो फ्रेंड मैं यहाँ पे दीदी के किचन में पहुँच चुकी हूँ और यहाँ पे मैंने सबसे पहले नज़र पड़ी मेरी, तो मैंने यहाँ पे देखा कि यार बांस के उसमें चावल बना रखा है। तो यही देख के मतलब थोड़ा सा मेरे को लगा कैसे बनाया। तो फिर पूछा दीदी को, तो दीदी ने बोला ये हमारा हर बिहू में बनता ही है और इस पे चावल बनाने से ना बहुत ही टेस्टी होता है। और ऐसा वैसा चावल नहीं होता है इसमें, मतलब सिंपल चावल नहीं बनेगा, इसमें बनेगा गम वाला चावल। तो ये एकदम शानदार तरीके से बनाया हुआ था। तो इसमें क्या होता है ना, बम्बू के अंदर रख देना है, फिर इसको आग में डाल देना है, तो वो अंदर से पक जाता है, ठीक है। तो एक तरफ का भाग फिर काटना पड़ता है, क्योंकि चावल अगर चावल फिर निकालना पड़ेगा, है ना। तो इस तरह से इसको फाड़ दिया था और अभी चावल को निकाला जा रहा है यहाँ पे। तो शानदार तरीके से मतलब चावल बन गया है। और मैंने पहली बार देखा तो मुझे देखने में बहुत ही इंटरेस्टिंग लग रहा था कि यार क्या बांस में भी खाना बनाया जाता है। तो हाँ, तो दीदी ने बताया कि हाँ खाना भी बनाया जाता है और मीट भी बनाया जाता है, सुअर की मीट, चिकन, मतलब इसमें सब बनाया जाता है। कई लोग तो मतलब इसमें दाल भी बनाते हैं और बनाने से मतलब इसमें ना बहुत ही टेस्ट आता है, ठीक है। तो यहाँ पे पूर्वी ने निकाल दिया था और थोड़ा सा बचा हुआ था, तो आयुष यहाँ पे निकालने की कोशिश कर रहा था क्योंकि बहुत ही टाइट था, तो वो निकालते जा रहा था। तो उस चूल्हे में हमने मतलब चाय भी रखी हुई थी, हमने कहा यार चाय भी साथ में बना लेते हैं। तो तब तक दीदी को मतलब थोड़ा बिहू का गाना बज रहा था, तो दीदी यहाँ पे डांस करने बैठे। तो दीदी को नहीं पता इसने कैमरा लगा रखा, तो दीदी छिपने बैठ गई। <laughs> तो मैं भी ऐसे हाथ हिलाने बैठ गई। तो मैं दीदी को बोल रही थी, अरे मेरे हस्बैंड साहब बोलते हैं कि तेरे को तो खाली हाथ हिलाना ही आता है। <laughs> तो हम लोग ऐसे फन कर रहे थे। तो यहाँ पे चाय चुई सब तैयार हो गई थी। तो हम लोग बाहर में ना आग जली हुई थी, तो हमने सोचा अंदर, तो दीदी ने बोला कि अंदर में खाएंगे, मतलब रूम में बैठ के खाएंगे। तो हमने कहा नहीं, अम्मा भी थी और पूर्वी मैं और छोटा बेटा था आयुष था, तो हम ही लोग थे। तो अम्मा ने कहा कि नहीं, चूल्हे पे बैठ के हम लोग यहीं पे आग पे मतलब जलपान करेंगे, अंदर बैठने की जरूरत नहीं है। तो हम लोग बाहर में ही बैठ के मतलब जलपान कर रहे थे। वैसे तो दीदी ने बोल दिया था अंदर में खाते हैं, लेकिन हमने कहा यार यहाँ पे आग चूल्हा ऑलरेडी चूल्हा जल रहा है, तो किस लिए अंदर जाना है ना, अच्छा खासा आग जल रही है।
तो फ्रेंड्स अभी हम लोगों ने जलपान भी कर लिया है और बहुत ही टेस्टी बना हुआ था। और क्योंकि मैं मतलब आसाम में हम लोगों को पहले कभी मतलब ऐसी चीज़ें नहीं खाई है तो बहुत टेस्टी बना हुआ था। और जैसे दाल का पीठ, चावल का पीठा हो गया और गुड़ का लड्डू हो गया और मतलब ज़्यादातर चावल से ही बना हुआ है हाँ चीज़ होता है। बहुत ही टेस्टी डिश बने हुए थे तो बहुत अच्छा लगा मेरे को तो। और दीदी गई हुई है अभी छत में। तो दीदी ने बोला चलो रबब तेंगा खाते हैं। तो अभी मैं जा रही हूँ रबब तेंगा खाने के लिए। अभी हम लोगों ने जलपान किया, फिर अभी मतलब थोड़ा भी नहीं हुआ, दस पंद्रह मिनट भी नहीं हुआ, फिर सोचा अरे यार वो रबब तेंगा है, रबब तेंगा हो रहा है खराब, तो हम लोग आज रबब तेंगा का भी पार्टी करने वाले हैं। तो चलते हैं, वीडियो के अंत तक बने रहेगा। थोड़ा सा रबब तेंगा भी खा लेते हैं और रबब तेंगा किसको बोलते हैं ये भी दिखाती हूँ मैं आप लोगों को। तो चलिए मेरे साथ। तो फ्रेंड्स अभी मैं छत में आ चुकी थी रबब तेंगा को लेके और अभी दीदी और हम साथ में मतलब रबब तेंगा का एंजॉय लेंगे। और क्योंकि बहुत दिन से हमने ये रबब तेंगा नहीं खाया था तो मन कर रहा था यार खटाई बना लूं और खटाई बना के आराम से धूप में बैठ के खा लेंगे, अच्छा भी लगता है। और मैं ऐसे ही काट रही थी इसको, तो हमारी साइड में मेरे को लग रहा है ये चबूतरा ही बोलते हैं इसको। और इधर तो बहुत ज़्यादा होता है ये रबब तेंगा और खाने में ना बिल्कुल भी खट्टा नहीं होता है, बहुत मीठा होता है और इसके अंदर ना लाल कलर का होता है। और तब तक दीदी भी आ गए थे, तो दोनों हम लोग यहाँ पे बातचीत करते हुए खटाई बना रहे थे। और क्या होता है ना कि जब ठंड का मौसम हो और खटाई ना खाए तो क्या बात यार। तो हमने क्या किया कि यार ऐसे बात करते करते हमने पूरा खटाई भी बना लिया। तब तक पूर्वी और सब आ गए थे, अम्मा भी आ गए थे। तो इसमें मैं नमक मिर्ची डाल रही थी और उनको पूछ रही थी कि कितना मिर्ची डालना है, क्योंकि कोई मिर्ची कम खाता है कोई ज़्यादा खाता है, तो मैंने अपने हिसाब से तो डाल दिया था। फिर हम यहाँ पे खाने बैठे तो बहुत ही अच्छा हो रहा था, बहुत ही टेस्टी हो रहा था। इसमें क्या होता है ना, बहुत ये खट्टा बिल्कुल भी नहीं होता है, बहुत ही मीठा होता है ये, इसमें चीनी डालने की आवश्यकता भी नहीं पड़ती है। तो अम्मा हम सारे बैठे हुए थे और क्या बोलते हैं खटाई खटाई का आनंद ले रहे थे। तो फ्रेंड्स मैं खटाई खा के नीचे आ चुकी हूँ और अभी हो रहा है खाना बनाने का टाइम और अनु भी स्कूल से आने वाला है, हस्बैंड साहब भी ड्यूटी से आने वाले हैं, तो फटाफट खाना बना लेती हूँ। तो आज का ब्लॉग ना मैं यहीं पे एंड करती हूँ। I hope आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो एक लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। हाँ, जो चैनल पे नए आते हैं सब्सक्राइब कीजिए। एक सब्सक्राइबर एक सब्सक्राइब आपका मेरे को बहुत मोटिवेट करता है। तो मिलती हूँ मैं ऐसी जबरदस्त वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।